अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी घोंचू ने पहले वीडियो बनाया, कौसर नाराज़ हो गई, फिर बनाया दोनों वाइफ के हक में फैसला। तो दोनों की अगर आप लोग जो शुरुआत है वीडियो की देखोगे तो एक ही दिन का वीडियो बना हुआ है। शुरुआत देखो आप लोग, जिसमें इसने बताया है कौसर नाराज़ हो गई, उसके अंदर जो गोंचू ने टी शर्ट पहना हुआ था, उसके बाद में फिर वो हलीमा को छोड़ने गया, वहाँ से आया, फिर बोला कि मैं नहा धो के तैयार हो गया हूँ, हम लोग खाना खाने के लिए जा रहे हैं। और फिर जब दूसरा वीडियो इसने बनाया है कि दोनों वाइफ के हक में फ़ैसला, उसमें भी उसने वही टी शर्ट पहना हुआ था कि मतलब कि नहा धो के फिर ये गंदोड़े ने वापस से गंदा टी शर्ट पहन लिया, वो भी इतनी गर्मी में। नहीं नहीं, ऐसे नहीं हो सकता है। इसने एक ही दिन में दोनों क्लिपें बनाया है। कौसर को सॉरी अनीता को छोड़ने जाने वाली, अनीता नहीं हलीमा, हलीमा को छोड़ने जाने वाली क्लिप भी वही दिन बनी है और लेने जाने वाली क्लिप भी वही दिन बनी है। और लेने जा रहा है तो क्या बोल रहा है कि मैं हलीमा को लेके आता हूँ, वो अनीता के बच्चे संभालेंगी तो अनीता घर के काम करेंगी। मतलब कि कौसर के लिए कोई फिक्र नहीं कि कौसर के घर का काम कैसे होगा, कौसर का बच्चा कौन संभालेगा, पिटारा के डिलीवरी में है, पिटारा घर का कोई काम नहीं कर सकती है। यहाँ पे देखो तो लोग सिर्फ और सिर्फ पिटारा के ही पीछे लगे रहते हैं, उसको महारानी की तरह रखने के पीछे, काम चोर को एक भी काम नहीं करने देना होता है, इसके लिए सब जने घर में नौकर बने रहते हैं। और फिर बाद में बदनाम किसको कर रहे हैं? कौसर को, कि कौसर खराब है, कौसर को लोग भड़का रहे हैं, कौसर का दिमाग खराब हो गया है पैसे देख के। भाई क्या दे दिए कौसर को ऐसा जो उसका दिमाग खराब हो जाएगा? थोड़ी सी शर्म ही कर लो, जो दलालियाँ अभी भी कर रहे हैं ना थूकने के बाद भी, तो तुम लोगों को बोल रही हूँ थोड़ी सी शर्म कर लो। तो जी घोंचू की फ्लॉप एक्टिंग पे घोंचू बोल रहा है गाड़ी में बैठने के बाद कि आज रात को मैं यहीं पे सोया था, फिर वापस आए हम लोग, बहुत दूर गए थे खाना खाने के लिए, फिर वहाँ से हम लोग जब वापस आए तो बेटियों ने मुझे कुत्ता बना के नहीं घोड़ा बना के मेरे ऊपर खूब खेले। तो बेटियों का प्यार बहुत अजीज होता है, बेटियां बाप को बहुत प्यार करती है। तो ये तो वो जो तू इतना लेक्चर दे रहा था गोचू, तो ये बेटियां तो थी ना जब तूने कौसर से शादी किया था, ऐसा तो है नहीं कि बेटियां थी नहीं, बच्चे थे ही नहीं और तूने कौसर से शादी कर लिया था। तो वो टाइम पे तुझे याद नहीं आया ये प्यार, ये जिम्मेदारियां, ये मोहब्बत, ये बेटियां? अब जाके तुझे याद आ रहा है। क्या चाहते हो तुम लोग? हम्म, ये सारा कुछ कर रहे हो क्योंकि आगे प्लान जो तुम्हारा है उसको सक्सेस करना है, इसके लिए अभी से ही तुम लोगों ने काम शुरू कर दिए है ना। दोनों जगह से डिवोर्स लेना, है ना। वहाँ से पिटारा तुझसे डिवोर्स लेना चाहती है कि कौसर को डिवोर्स दे, यहाँ पे तू तैयारियों में लग गया कौसर को डिवोर्स देने के, तो कितना चालू है ना तू, हमें सब पता है। अच्छा, ये दोनों जो गोंचू ने वीडियो बनाया है वो सेम दिन बनाया है, इसका प्रूफ आप लोग मेरे क्लिप वाले चैनल पे जाके देख लेना। गोंचू का भी सेम कपड़ा, ये क्या नाम है, हलीमा का भी सेम कपड़ा, कौसर का भी सेम कपड़ा, झूले में भी सेम कपड़ा, मतलब के तीनों चारों में से किसी ने भी कपड़ा नहीं चेंज किया वो दिन। सबके सब इतनी गर्मी में वही कपड़ा पहने हुए थे। और गोंचू तो नहा धो के रेस्टोरेंट गया था ना, फिर ये वहां से आने के बाद में रिटर्न वही कपड़ा पहन लिया। सोचने वाली बात है नहीं? मतलब के पूरा प्री प्लान कंटेंट बनाया जाता है, स्क्रिप्ट लिख के बनाया जाता है, जानबूझ के ऐसा सब बनाया जाता है। और एक ही दिन में दो दो वीडियो शूट किए जाते हैं, जैसे कि कोई मूवी या कोई ड्रामे का वीडियो शूट किया जाता है, उस तरह से लोग शूट करते हैं। और सिर्फ और सिर्फ ऑडियंस को दिखावे के लिए या ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाने के लिए। अगर नेचुरल इन लोगों के घर में ये सारा कुछ हो रहा होता ना, तो इस तरह से एक ही दिन में दो दो वीडियो बना के फिर उसको दो दिन में तीन दिन में अपलोड करना, ये सारा कुछ नहीं करते। और इसके अंदर अगर कौसर भी पूरा पूरा साथ दे रही है तो इसका मतलब है कि कौसर भी मिली हुई है, वरना कौसर बोल सकती है ना कि पहले तूने एक वीडियो बना लिया जिसके अंदर मैं गुस्सा कर रही थी, फिर से तू वीडियो बनाने लगा रहा है कि तू खाना बना मैं वीडियो बनाऊंगा और ऐसे बोल तो वैसा बोल। तो देख लो कि सब के सब मिले हुए और सबके सब कितने ड्रामेबाज हैं। अच्छा, जब कौसर खाना बना रही थी, आलू अंडे की सब्जी बनाई और फिर ये लोग खा रहे थे, तो ये पहले तो बोला कि ये लोग खाना खा रहे हैं, फिर बोला नहीं नहीं लोग नाश्ता कर रहे हैं। तो वो दिन जब ये वीडियो बनाया है ना, मतलब पहले दिन का बताने की कोशिश किया है, तब ये सुबह में उसको छोड़ने के लिए गया है और दोपहर के खाने के टाइम पे उसको लेने के लिए गया है, मतलब कि एक दो घंटे के बाद ही ये लेने के लिए चला गया था उसको। और वहाँ जाके इस तरह से जता रहा था कि दूसरे दिन का वीडियो है। अरे घोंचू किसको बेवकूफ़ बना रहा है, साफ नजर आ रहा है कि सुबह में तू उसको लेके गया है वहाँ पे, और दोपहर का जब खाना इन लोगों का हो रहा था ना, तब तू हलीमा को लेने के लिए वापस पहुंच गया है। वो दोपहर का खाना था, मतलब एक या दो घंटे के बाद का तूने वीडियो वहाँ पे बनाया है। और फिर बाद में उसको बोल रहा है कि हलीमा को मैं शाम को ला के छोड़ूंगा, हलीमा तुम्हारे पास एक दिन यहाँ रहेंगी एक दिन वहाँ रहेंगी। पहली बात तो इनके ऊपर इस चीज़ को लेके कोई केस वगैरह क्यों नहीं करता है कि लोग बच्चों से काम करवा रहे हैं, बच्चों से ये काम करवाना कानूनी जुर्म है, और ये लोग तो खुलेआम कैमरे पे दिखा के काम करवा रहे हैं, तो इसके लिए वहाँ पे कोई कानून नहीं है, कोई आवाज़ नहीं उठा सकता इसके लिए। और फिर बाद में कौसर ने ये बोली कि मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे मत यहाँ पे छोड़ के जाओ हलीमा को। और फिर जब ये निकलने लगा तो कौसर ने बोली कि अपनी नस्ल को भी लेके जाओ। तो लोगों को इतना खास समझ में नहीं आया, तो ये उसके पीछे कैमरा लेके भागा है, जो कि कौसर के सर पे दुपट्टा नहीं था। तो कैमरा लेके उसके पीछे भागा है और जाके हिंदी में बोला है कि क्या करूँ, नस्ल को लेके जाऊँ, ताकि ऑडियंस को अगर नहीं समझ में आया है तो ये चाहता था कि अच्छे से ऑडियंस को समझ में आ जाए कि कौसर बोल क्या रही है, कौसर के मुंह में कितनी लंबी जबान है और कौसर कितनी बातें कर लेती है। अगर कौसर के मुंह में इतनी लंबी जबान है तो कौसर अपना हक क्यों नहीं ले पाई अभी तलक? अरे किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं तुम लोग? अब ये सारा कुछ कौसर का दिखाने के बाद में फिर डिवोर्स देंगे तो लोगों को लगेगा कि हाँ कौसर का यही होना चाहिए था, है ना? क्योंकि कौसर को अब तुम लोगों ने डिवोर्स देने का फैसला किए गोचू ने, ए, सॉरी पिटारा ने, तो इसके लिए कौसर का ये वाला साइड दिखाने की कोशिश कर रहे हो। पहले उससे एक्टिंग करवा रहे हो, फिर उस एक्टिंग को तुम लोग शूट कर रहे हो, ऑडियंस को दिखा रहे हो, फिर उसको डिवोर्स दे दोगे और फिर ऑडियंस बोलेंगी हाँ कौसर की तो बहुत लंबी जबान थी तो उसका तो डिवोर्स होना ही चाहिए था। अरे कितना गेम खेलोगे, शर्म करो, डूब के मर जाओ। सोचो ना, पिटारा वहाँ पे बोलती है कि मैं मेरी औलाद को लेके यहाँ चली जाऊंगी, वहाँ चली जाऊंगी। कौसर बोलती है तू तेरी नस्ल को उठा के लेके जा। मतलब कि दोनों एकदम अलग-अलग बातें कर रहे हैं। कौसर ने नहीं बोली कि मैं मेरी औलाद को लेके चली जाऊंगी। वाह क्या एक्टिंग है। अच्छा, जब ये हलीमा को लेके वापस आया है उसके बाद में इसने बोला कि दरवाज़ा कौन बंद करेगा। और जब ये हलीमा को लेने के लिए जा रहा था तो इसने बोला था कि पार्सल आया हुआ था तो मैंने पार्सल रिसीव कर लिया हूँ। तो आप लोग वाले क्लिप वाला के वो क्लिप लगा दूंगी मैं दूसरे क्लिप वाले चैनल पे, वहाँ जाके देख लेना। जब इसने आवाज़ दिया ना कि मेरे हाथ में सामान है तो दरवाज़ा बंद करो, तो हाँ जो हलीमा थी वो अंदर से निकल के आई। ये कैसे, मतलब समझ में नहीं आया कि हलीमा को तो ये लेकर आया था, फिर हलीमा घर के अंदर से कैसे निकल के आ रही थी। मतलब कि हलीमा उतर के फटाफट भाग गई, जो कि नौकर है, जो कि हर काम उससे करवाते हैं। आप लोग अगर दो तीन दिन पहले की पिटारा की वीडियो देखोगे तो जो शॉपिंग करके आई थी तो गाड़ी में से हलीमा वो शॉपिंग उठा उठा के ला के रूम में दे रही थी। तो ये पार्सल खुद ही उठा रहा था और दूसरा भी इतने सामान उसको ख़रीदना था और जो भी वहाँ से ये लेना लाना ले जाना करता है, तो हलीमा वो सारा कुछ नहीं उठाई। मतलब कि कितना ये लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं कि हलीमा को लेके आ गया, उसके बाद में फिर ये बाहर निकला, फिर वो चीज़ को लेके अंदर आने लगा, फिर ऐसे जता रहा है। वहाँ पे बोला है इसने कि हलीमा को लेके आ गया हूँ मैं। तो भाई जब तू पहले ही उसको लेके आ चुका था ड्रामे करने के लिए, तू खाली लेने गया था ताकि कौसर के मुंह से वो बात उगलवाऊँ और उसके बाद में क्लिप बना के मैं वापस आ जाऊँ, तो फिर ये ड्रामा करने की क्या ज़रूरत थी।
अच्छा, दूसरी बात के इसने बोला कि घर पे लाइट नहीं है तो Babar को मैं यहाँ पे लेके आया हूँ कौसर के मिलवाने के लिए। तो क्या इन लोगों के घर में तो जनरेटर वगैरह लगा हुआ है, देखा होगा आप लोगों ने, है ना, जनरेटर लगा हुआ है पिटारा के घर में। और इसको ज़रूरत पड़ी कि लाइट नहीं है तो बच्चों को लेके ये कौसर के घर पे आ गया। तो ये बात हजम हो गई आप लोगों को। तो यहाँ पे ये बात सोचने वाली है कि जब पिटारा के घर में जनरेटर वगैरह लगे हुए हैं तो फिर ये क्या ड्रामा था कि लाइट चली गई है, इसके लिए मैं बच्चों को इधर पे लेके आया हूँ। कुछ समझ आ रहा है आप लोगों को? ये जो अम, इसका ऋतिक रोशन है, इसका आना, Babar का आना, फिर बच्चों को घर से दूर करना, दूर हटाना बच्चों को कि बच्चे कुछ ना सुन ले। समझ रहे हो ना आप लोग कि जैसे कि मैंने बताई थी कि कांड चालू है इसका, किसके साथ चालू है वो सब भी आप लोगों को पहले ही पता था। तो वो सारे कांड अब खुल के सामने आ गए हैं, जिसके वजह से अब घर में बैठ रही है मीटिंगें। और आप लोग देखो कि सेम टू सेम वही वाला सीन चल रहा है कि नहीं। जो पिछली बार असगर वाला कांड इसका ओपन हुआ था तो इसने कौसर को मोहरा बनाई थी कि कौसर से मेरा झगड़ा हो गया, इसके लिए घर में सब टेंशन में है, इसके लिए मेरे भाई लोग जमा हुए हैं और इस वजह से आ, हमारी मीटिंगें वगैरह ये सब बैठ रही है, है ना। बाद में क्या पता चला कि वो मीटिंगें क्यों बैठी थी, असगर के कांड के वजह से। सारे लोग क्यों जमा हुए थे, असगर के कांड के वजह से। सबको पता चल गया था कि पिटारा ने असगर के साथ में मुंह काला कर लिए। और ये बार भी सेम वही हो रहा है, कौसर से झगड़े का मकसद। अभी सोचो कौसर कितना टाइम हुआ है आई है, कौसर के साथ में कोई झगड़ा नहीं, कुछ नहीं। कौसर अच्छी है, कौसर बहुत सुधर गई है, कौसर को तो लोगों ने भड़काए थे तो कौसर तो ऐसी नहीं है तो वैसी नहीं है। अचानक से कौसर कैसे बदल गई, अचानक से कौसर का मुंह कैसे खुल गया? तो ये सारी चीज़ें है ना गौर करने वाली है। अब वो जो रमज़ान को इन लोगों ने गांव भेजे, फिर वहाँ जाने के बाद में उसका इस तरह से टाइटल लगाना कि रमज़ान दूसरी शादी कर रहा है, फिर रमज़ान के साथ में काशिफ का आना, ठीक है, फिर यहाँ से Babar का आना, फिर बच्चों को कौसर के घर पे छोड़ना, कौसर का झगड़ा निकालना ताकि लोगों को लगे कि ये सारा कुछ जो भी हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि कौसर से झगड़ा हुआ है। तो इतना दिमाग लगाती है ना पिटारा, बहुत ज़्यादा शातिर है ये। तो असल में हुआ ये है कि कौसर से कोई झगड़ा वगड़ा नहीं है, किसी का कुछ भी नहीं है। ये जो कांड की है ना पिटारा ने रमज़ान के साथ में, वो कांड सामने आ चुका है। अब आगे क्या होगा, कुछ भी नहीं। उनको डराया धमकाया जाएगा, पैसे की लालच दी जाएंगी और चुपचाप रमज़ान आर बन के रहे पिटारा का, ये ऑफ़र की जाएंगी। अगर के अनीता लालची हुई मान गई तो ठीक है, नहीं मानी तो अच्छे खासे पैसे इनको दे के रफा दफा कर देंगी और फिर उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा देंगी कि इसने तो चोरी किया था, तो इसने ये की थी, तो उसने वो की थी। जैसे ये हमेशा करती है अपने रिश्तेदारों को, जिनसे भी इसका काम निकल जाता है उनको गंदा करना, उनको बदनाम करना, इस तरह से बदनाम वगैरह करके फिर उन लोगों को घर से रफा दफा कर देंगी। ये है इसका आने वाला प्लान। और यही कुछ वजह से मुझे लगता है कि पिटारा का वीडियो भी नहीं आया। सब जने पूछ रहे थे ना कि कल पिटारा का वीडियो क्यों नहीं आया, वीडियो क्यों नहीं आया। तो भाई मीटिंगें हो रही है, पिटारा ने जो कांड कर दी ना उसकी उसकी वजह से हो रही है मीटिंगें, वही वजह से इसका ससुर भी आया हुआ है। क्योंकि रमज़ान जब गांव गया है तो वहाँ पे बातें हुई होंगी ना, वहाँ पे भी मीटिंगें बैठी होंगी, तब जाके इसके ससुर को बुलाया गया है। जैसे पिछली बार भी याद है ना, इसका ससुर बीच में बैठा हुआ था, तो इस बार भी इसके ससुर को यही लिए बुलाया गया है। और यही कोई मीटिंग के वजह से पिटारा ने वीडियो नहीं बनाई। रमज़ान को, उसकी वाइफ को डराया धमकाया जा रहा होगा, डील कर रही होगी। और जो काशिफ है, जो कि दल्ला ही है पिटारा का, वो डील में पिटारा का सपोर्ट करेगा या रमज़ान के तरफ से पिटारा को ब्लैकमेल करेगा और जो भी उन लोगों को चाहिए वो सारी चीज़ें उन लोग पिटारा से हासिल करेंगे। तो अब पता चला पिटारा का वीडियो क्यों नहीं आया। ये सारा कुछ जो कौसर को इन लोग गंदा करने में लगे हुए थे ना, और जताया जा रहा था कि कौसर की बहुत लंबी जबान है, तो कौसर ने पूरा पूरा सपोर्ट की है गोचू को और पिटारा को, ताकि पब्लिक का ध्यान है ना इनके झगड़े में लगा रहे और जो असल कहानी है ना वो किसी के भी सामने ना आए। असल कहानी यही है कि पिटारा का और रमज़ान का कांड सामने आ चुका है, जिसके वजह से सारे जमा हुए हैं, जिसके वजह से मीटिंगें हो रही है। अब देखो आप लोग सोचेंगे कि इसके भाइयों को क्यों नहीं फिर इसने जमा की पिछली बार की तरह, तो क्या के लिए जमा करेंगी? आप लोग खुद सोचो ना, पिछली बार जब इसने उन लोगों को जमा की थी तो पिटारा को क्या मिला था? ब्लैकमेलिंग, जो कि आज तक के कर ही रहे, रह रह के कोई ना कोई वीडियो बना देता है कि गलती पिटारा की थी, हमने फिर भी इसका साथ दिए, हमने सलमा की कोई गलती नहीं थी, हमने सलमा को सपोर्ट नहीं किए थे, जताते हैं ना ये लोग। इसके लिए इसने उन लोगों को इन्वॉल्व नहीं की। क्यों? क्योंकि सलमा ने तो सबको फ़ोन करके बता दी थी, तो इसके लिए सबको सारी सच्चाई पता थी, तो सब जने जमा हो गए थे खुद ही। लेकिन यहाँ पे रमज़ान ने सिर्फ और सिर्फ अपने बहनोई काशिफ को बोला।
है ना, जिसकी वजह से काशिफ खाली इन्वॉल्व हुआ है। तो ये सारी सच्चाइयाँ हैं और ये सारा कांड है। और गोचू की इस वीडियो में भी अगर आप लोग देखोगे तो गोचू ने वही कपड़े पहन के रखा था जो वो रेस्टोरेंट जाने से पहले पहना हुआ था। बाद में उसने बोला कि मैं नहा धो के तैयार हो गया हूँ, और इस वीडियो में रात हो रही है और गोचू ने वही टी शर्ट पहन के रखा हुआ है। तो आप लोग खुद ही समझ जाओ। और वो जो क्लिप बनाई गई है जिसके अंदर बोला जा रहा है कि हम बहुत दूर गए थे खाना खाने के लिए, तो वो लोग कहीं बहुत दूर नहीं गए थे, वो लोग जानबूझ के वो क्लिप बनाए थे ताकि लोगों को यही लगे कि लोग बहुत दूर खाना खाने के लिए गए थे और ड्रामा करे हैं इन लोगों ने। वो भी जो भी कांड इन लोगों के घर में चालू है और हो रहा है ना, उसको छुपाने के लिए। लेकिन अगर आप लोग मेरे वीडियो देखोगे ना तो शुरू से मैं बता रही हूँ कि रमज़ान के साथ में ये चालू है और इसका कांड एक ना एक दिन सामने आएगा, तो देख लेना आप लोग कि इंशाल्लाह ये चीज़ें भी ज़रूर सामने आएंगी और सारी पिटारा की ना पोल पट्टियाँ खुलेंगी। और आधे प्रूफ तो यही है कि बच्चों को कौसर के घर पे भेजा गया है, जो कि पिटारा नहीं आई साथ में, हाँ पिटारा नहीं भटकने निकली इसके साथ में। दो दिन का वीडियो इसने बनाया, दोनों में से एक में भी पिटारा नहीं थी। क्या लगता है आप लोगों को पिटारा क्यों टेंशन में, बच्चे लोगों को क्यों भेजा गया कौसर के घर पे, ताकि बच्चों के सामने मीटिंग ना हो, बच्चों के सामने कांड ना आए। तो ये सारे प्रूफ है कि पिटारा का कांड बाहर निकल चुका है। और इन लोग जता तो रहे थे कि अनीता है, अनीता है, अनीता है, लेकिन अनीता कहीं पे भी नज़र तो नहीं आई। ऐसे कैसे अनीता एकदम ही छुप गई? पहले तो इन लोग अनीता का बड़ा हंसी मजाक, कितने की चाय है, क्या है क्या नहीं है दिखा रहे थे। अब अनीता आके वो सारा कुछ क्यों नहीं कर रही है? सिर्फ बोला जा रहा है कि अनीता है लेकिन दिखाई नहीं दे रही। तो इसका सच जो भी है वो तो आप लोगों के सामने इंशाल्लाह बहुत जल्दी आएगा। देखो पिछली बार भी पिटारा ने सऊदी गई, वहाँ से फिर आने के बाद में जीजा की टिकट करवाई, फिर होटल बुक करवाई, सारा कुछ की, किसी को भी कुछ भी नहीं पता था, फिर भी कांड आ गया ना सामने। उसी तरह से ये कांड भी जरूर सामने आएगा। और इस वीडियो में ना गोचू ने बहुत सारे प्रूफ छोड़ दिया था, इसके लिए गोचू ने ये वीडियो डिलीट कर दी। लेकिन टेंशन नहीं लेनी है, जो जो क्लिप, अ, प्रूफ के तौर पे थे ना वो सारे मैं दूसरे वाले चैनल पे लगाऊंगी, जहाँ पे मैं क्लिपें डाल रही हूँ वहाँ पे लगाऊंगी, तो आप लोग ज़रूर देख लेना कि क्यों गोचू ने वीडियो डिलीट किया है। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।